एथिकल हैकिंग फ्री में सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और नए वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए क्लिक कीजिए बैल आइकन पर आपका फिर से स्वागत है टेक्षप के एक फ्रेस एपिसोड में तो दुस्तो आज के इस पीडिम हम बात करेंगे डगडगो सच एजन के बारे में तो इसके बारे में मैं क्यों बात कर रहा हूँ दूस्तो इसके लिए आप मेरा पिछला वीडियो देख लीजिए यदि आप भी कुछ बड़ी सर्च इंजन आपको ट्रैक करते हैं कि आप क्या सर्च कर रहे हैं पर यहां आपको प्राइवेट ब्राउजिंग मोड के तो छोड़िये आपको नॉर्मल मोड में भी ट्रैक नहीं किया जाता और इसमें गूगल जैसे और कुछ ऐसे फिचर्स हैं जो कि आपको गूगल सर्च में नहीं मिलते हैं मैं आपको उसके कुछ एक्जामबल बताता हूँ कि हम इनके फिचर्स का कैसे यूज ले सकते हैं तो यह देखिए मैंने अपना ब्राउजर ओपन किया आप मैं यह ओपन करता हूँ डगडगो.com यह देखिए दोस्तों यहां पर बैंग लिखा और यह देखिए यहां पर आपको हजारों website के shortcut मिल जाएंगे आप उसके दौरा उस website में कुछ भी search कर सकते हैं आपको पूरा लिखने की जिरूत नहीं है सिंपल से आप उसके shortcut का use कर सकते हैं जैसे मैंने search किया तो मैंने exclamation mark के साथ ए लिखा और enter दवाया य देखिए दुस्तों यहां पर amazon.com open हो चुका है जैसे मैंने लखा yt तो यहां पर youtube open हो जाएगा और आप इसमें कुछ search भी कर सकते हैं आपको इस website में कुछ search करना है तो simple से उसका shortcut लिखिए और जो भी आपको search करना है वो type कर दीजिए जैसे मैंने लखा yt tech chip और यह देख यह FB और आपको कुछ search करना है या B पर आप वो भी लिख सकते हैं यह देखिए यहां पर facebook open हो गया और वो search भी हो गया तो आप इस तरह से यहां पर bank कर यूज करके बड़ी आसानी से search कर सकते हैं और देखिए यह देखिए मैंने लिजिए आपको इस website open कर रहे हैं और वो यह website up है यहां पर उसका आपको response time बगरा सब कुछ दख़ई दे जाएगा तो आप इस तरह से किसी भी website का status चेक कर सकते हैं कि वो website up है या down है इसके लिए बाद दुस्तों आप टगडगो के दौरा किसी की भी social profile search कर सकते हैं आपको result वहीं मिल जाएगा आपको अंदर जान बड़त नहीं पड़ेगी तो आप इस तरह से किसी भी social profile को चेक कर सकते हैं और देखिए मैं आपको और बताता हूं यह से मैंने लिखा figlet tag chip तो यहां पर tag chip का figlet text generate हो जाएगा आप इसको copy करके कहीं भी use ले सकते हैं और देखिए जैसे मैंने सर्च किया calendar तो आपको यहां 1990 का calendar देख जाएगा और देखिए मैं आपको और बताता हूं यह से मालीजी आपने कोई text type किया हुआ है तो आप उसका case भी यहां पर change कर सकते हैं तो जैसे मैंने सर्च किया upper case और मैंने अपना एक text type कर दिया आप देख सकते हैं यह upper case में convert हो जाएगा आप देख सकते हैं यह पूरा capital लग गया तो आप इस तरह आपने किसी भी string को किसी भी case में change कर सकते हैं जैसे कि मैं इसको change करना चाहता हूँ title case में तो मैंने upper case के लग दिया title case और यह देखिए यह title case में convert हो चुका है और देखिए मैंने सर्च किया stop watch तो यहां पर stop watch open हो जाएगी आप इसको start कर सकते हैं लैब बना सकते हैं तो आप यहां पर stop watch का use ले सकते हैं यह देखिए perfect काम कर रही है और देखिए माली जाप किसी account के लिए password डालना चाहते हैं और आपके समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या password डालें तो आप डग डग गो के दवारा कुई random password generate हुई कर सकते हैं simple से search कीजिए password और कितने digit का password चाहिए वो digit लेग देजिए जैसे मैंने search किया password 10 तो यहां पर 10 डिजिट का random password generate हो जाएगा यह देखिए आप इसको यहां पर use ले सकते हैं और देखिए जैसे मैंने search किया weather in Delhi तो यहां पर आपको पूरी detail मिल जाएगी किया दिली का मौसम कैस sort and URL को डगडगो के दोरा expand कर सकते हैं जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आप क्या open करने वाले हैं जैसे यह देखिए दोस्तो मैंने अपने एक वीडियो की description में एक sort and URL दिया हुआ था तो हम इसी को expand करके देखेंगे तो मैंने यह copy कर लिया और जहां पर हम search करेंगे expand जो भी आपकी sort and URL है उसको paste कर दिजे और search करेंगे और आप देख सकते हैं दोस्तो यहाँ पर यह expand हो चुका है जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि इस sort URL में क्या चुपा हुआ है कि इसमें क्या open होने वाला है दोस्तो इसका काफी use hacking में भी लिया जाता है कई तरह के software य इसमें से पहली expand कर सकते हैं कि आप क्या open करने वाले हैं जिससे कि आप अपने आपको safe रख सकते हैं आप यहाँ पर अपने sort and URL जनेट भी कर सकते हैं किसी भी अपने long URL के लिए simple से search किजिए sort and और जो भी आपका URL है वो पूरा URL यहाँ पर paste कर दिजिए या type कर दिजिए औ तो उस URL का sort and URL जनेट हो जाएगा यह देखिए यहाँ पर इसका sort and URL जनेट हो गया तो इस तरह के काफी कमाल के features इसमें मिलते हैं और देखिए मैं आपको और बताता हूँ जैसे कि मानलीज आपको loan calculate करना है तो मैंना search किया loan कितने रुपे का loan है कितना interest है कितने year के लिए ह तो आपको वह सारी चीज़ लिखकर यहाँ पर search कर सकते हैं और यह देखिए यहाँ पर आपको result मिल जाएगा कि आप कितने interest pay करेंगे कितनी EMI आएगी कितने साल के लिए है तो आप वह सारी चीज़ चुटकियों में यहाँ पर कर सकते हैं बाकि आपको Google जैसे common feature भी मिल ज यही same features आपको Google में देखने को मिल जाते हैं वह आपको यहाँ भी मिल जाएंगे और आप इन features के लावा आप यहाँ बिल्कुल normal search भी कर सकते हैं तो इनके search rate भी काफी बहतर है यह देखिए दोस्तो मैंने search किया tech chip और आप देख सकते हैं यहाँ पर tech chip के बारे में पूरी detail आ गई tech chip के videos, tech chip के YouTube channel, website, उसकी social profile आपको पूर result यहाँ पर मिल जाएगा जैसे मैंने search किया tech chip hacking और यह देखिए यहाँ पर tech chip के वीडियो आपको दिखाई देगे तो आप इस तरह से यहाँ पर search कर सकते हैं काफी बहतर search result आता है इसका और दोस्तों आप इसको अपना default search engine म बना सकते हैं यहाँ आप Firefox यूज करते हैं तो आपने इस साइड में search bar देखा होगा आप यहीं से Google search कर सकते हैं पर यहाँ आपको यहाँ से search engine चेंज करना है तो आप वो भी कर सकते हैं यहाँ पर आपको search engine दे रखे हैं जैसे मैंने click किया डग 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 गो पर तो यहाँ पर डग डग गो search engine open हो जाएगा यहाँ आप default search engine चेंज करना चाहते हैं तो click कर दिजिए change search setting पर तो यहाँ आप अपना default search engine चेंज कर सकते हैं तो मैंने आप गूगल की जगह ले लिया डग डग गो तो अब आप इस search bar में कुछ भी search करेंगे तो वो डग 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 गो के द चलता है कि आपको मेरे वीडियोज पसंद आ रहे हैं जिससे कि मैं आपको और बहतर जनकरी आगे दे पाऊं तो like और share जरूर कीजिए और यदि आप इस चनल पर नए आए हो तो subscribe कर लिजिए बैल आइकन के साथ क्योंकि आपको इस चनल पर ethical hacking के वारे में वाइट अट हैक झाल